हेलो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को 9 वाट की एलईडी बल्ब रिपेयर करके दिखाऊंगा। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहले इसके ऊपर वाले ढक्कन को हम अच्छी तरह से खोल लेंगे। आप लोग देख सकते हैं इसमें एक एम सी पी सी बी लगा हुआ है। इस पीसीबी में नौ एलईडी लगे हैं। इसमें क्या होता है कि नौ एलईडी में से एक या दो एलईडी खराब होने पर हमारा बल्ब ख़राब हो जाता है, यानी ये बल्ब नहीं जलता। तो आइए आज इसे रिपेयर करके देखते हैं। हम पहले देखेंगे इस एलईडी में कौन सा बल्ब काला पड़ चुका है, यानी जल चुका है। तो पहले इसे हम होल्डर में कनेक्ट करते हैं। आप लोग देख सकते हैं ये बल्ब बिल्कुल भी जल नहीं रहा। हम एक वायर की मदद से इसमें जो काला पड़ चुका होगा बल्ब को शॉर्ट करके देखेंगे जलता है कि नहीं। इसमें एक एलईडी जल चुका है, तो इसे वायर के मदद से पहले शॉर्ट करके देखेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं शॉर्ट करने पर ये एलईडी बिल्कुल अच्छे से ग्लो कर रहा है। तो इस एलईडी को निकाल के हम इसके जगह पर फोल्डिंग अच्छे से कर लेंगे। अच्छे से फोल्डिंग करने के बाद फिर से इसे टेस्ट करेंगे यह जलता है कि नहीं। तो पहले एलईडी को निकाल के अच्छे से फोल्डिंग कर देते हैं। इसे होल्डर में लगाएंगे। आप लोग देख सकते हैं यह बल्ब बिल्कुल अच्छे से ग्लो कर रहा है, लेकिन इस शॉर्ट करने पर ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलता। इसके जगह पर हम नई पीसीबी लगाएंगे। आप लोग देख सकते हैं इस तरह का पीसीबी मार्केट में पाँच या दस रुपए में आपको मिल जाएगी। ये सेम वाट की होना चाहिए। पहले इसके स्क्रू को निकाल लेते हैं। इसके बाद ये पुराने वाला पीसीबी को निकाल के इसके जगह पर ये नए वाला पीसीबी लगाएंगे। पहले पुराने पीसीबी को निकाल लेते हैं। अब हम इस जगह पर नया पीसीबी को लगाएंगे। पीसीबी को लगाने के बाद अच्छी तरह से नेगेटिव और पॉजिटिव देख के अच्छे से सोल्डिंग कर लेंगे और नट को अच्छे से कस लेंगे और इसे हम होल्डर में कनेक्ट करके देखेंगे जलता है कि नहीं।
और इस तरह हम एक ख़राब हो चुके एलईडी को रिपेयर करके देखेंगे। तो ये देखते हैं, ये देखो अच्छे से ग्लो कर रहा है। इस तरह हम एक ख़राब हो चुका हो गया एलईडी को रिपेयर कर सकते हैं। Thank you दोस्तों मेरे वीडियो को देखने के लिए।